Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हम लोग किसान आंदोलन पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने बिजोलिया किसान आंदोलन के बारे में पढ़ लिया है, बेंगू किसान आंदोलन के बारे में पढ़ लिया है। बूंदी किसान आंदोलन, तो ये बूंदी किसान आंदोलन जो है, जिसे बरण किसान आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह बूंदी राज्य के बरण क्षेत्र के किसानों के द्वारा किया गया था, तो इसीलिए इसे बरण किसान आंदोलन भी कहा जाता है। तो ये किसान आंदोलन काफी लंबा चला, जिसमें 1922 से लेकर 1925 तक जो ये आंदोलन चला उसके बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद भी हालाँकि ये रुकता नहीं है, 1936 में यहाँ पर दोबारा से किसान जो है वो आंदोलन करते हैं और उसके बाद 1943 तक चलता है। लेकिन हम केवल वही पढ़ेंगे जो कि आपके एग्जाम में अभी तक पूछा गया है और जहाँ से क्वेश्चन के आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो इसमें आपको देखिए डाबी हत्याकांड के नाम से, बरण किसान आंदोलन के नाम से ये आपको पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्या था कि बिजोलिया और बेंगू के किसान के समान बूंदी राज्य के किसानों को भी अनेक प्रकार की लागें जो है वह देनी पड़ रही थी। यहाँ पर भी किसान जो है वो परेशान था और यहाँ जब वो देखते हैं कि बिजोलिया में जो किसान आंदोलन हुआ किस तरीके से सफल हुआ, बेंगू के किसान जो है वो भी आंदोलन कर रहे थे, वहां से ये बहुत ज्यादा प्रभावित होते हैं। तो इसी तरीके से बूंदी राज्य के जो बरण क्षेत्र के जो किसान होते हैं वो बूंदी प्रशासन के विरुद्ध आंदोलन प्रारंभ कर देते हैं। तो यहाँ पर भी इस आंदोलन का नेतृत्व जो है राजस्थान सेवा संघ के जो कार्यकर्ता हैं नेनूराम शर्मा, इनके हाथों में रहता है। तो आपको ये चीजें याद रखनी है, क्योंकि बार-बार ये चीजें आती हैं कि राजस्थान सेवा संघ के लोगों ने यहाँ पर आकर नेतृत्व जो है वह संभाला था, जो किसान आंदोलन हुए थे। हमने बिजोलिया किसान आंदोलन देखा, वहां पर भी बेंगू में देखा हमने, और यहाँ बूंदी किसान आंदोलन में भी राजस्थान सेवा संघ के जो कार्यकर्ता हैं नेनूराम शर्मा, उनके हाथों में ये कमान थी, ठीक है। तो और कौन-कौन थे राजस्थान सेवा संघ में, तो उनके नाम भी आप याद रखिएगा। अर्जुन लाल सेठी हैं, केसरी सिंह बारहट हैं और विजय सिंह पथिक हैं, ठीक है। और ये जो संस्था थी राजस्थान सेवा संघ, इसका उद्देश्य ही यही था कि जो राजनीतिक चेतना है उसके विकास में ये लोग अपना भरपूर महत्वपूर्ण योगदान दे, ठीक है, जिससे कि जनता जो है वो जागृत हो, उसे पता लगे कि उसके साथ जो परेशानी हो रही है उसके विरुद्ध कैसे आवाज उठाई जाए, ठीक है। यहाँ पर भी प्रॉब्लम वही थी, लगान की वजह से यहाँ का जो ठेकेदार था, यहाँ का जमींदार जो था, जागीरदार, वह भी यही कार्य कर रहा था, किसानों से बहुत अधिक जो है कर ले रहा था। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं नोट से। पंडित नैनू राम शर्मा के नेतृत्व में बूंदी किसान आंदोलन होता है, चाहे इसे बरण किसान आंदोलन भी आप कहें। और ये कब होता है? 1922 ईस्वी से स्टार्ट होता है। इसका कारण है लगान, लाग, बाग। ठीक है, 25 प्रकार के कर जो है बूंदी में भ्रष्टाचार, शासन और रिश्वतखोरी यहाँ पर अधिक थी, तो इस वजह से किसान जो है, यहाँ की आम जनता जो है वह बहुत परेशान थी। बिजोलिया और बेंगू के किसानों के आंदोलन से ये लोग प्रभावित होते हैं, किसानों में ये देखकर जागरूकता आती है। तो देखिए ये जो नोट्स हैं ये आपके लिए इतने अच्छे नोट्स हैं, इतने ऑथेंटिक बुक से बनाए गए नोट्स हैं कि आप लोगों को यहाँ से पूरा टॉपिक कवर होता है और एग्जाम में यहाँ से बाहर आपके नहीं आएगा। जो भी फैक्ट हैं उनको आप अच्छे से इनको रट लीजिए, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन हमेशा आया है। हालाँकि अभी तक किसान आंदोलन में केवल यही पूछा गया है कि ये आंदोलन जो है किसके नेतृत्व में हुआ और आंदोलन जो है वो कब किया गया और यहाँ का जागीरदार कौन था, और इसके अलावा यहाँ पर जो शहीद हुए लोग या किसान तो वह उनके नाम क्या हैं। तो ये चार क्वेश्चन जो है अभी तक पूछे गए हैं। राजस्थान सेवा संघ के विजय सिंह पथिक बूंदी राज में चल रहे दमन चक्र की क्या करते हैं? निंदा करते हैं। 29 मई 1922 को बरण नामक स्थान कहाँ पर है? बूंदी राज्य में ही है। यहाँ पर कुछ किसान यानी हजार किसान जो है वो शामिल होते हैं। धीरे धीरे इनकी संख्या जो है वो है बढ़ जाती है और 30 मई को यानी एक दिन बाद ही 5000 किसान जो है वो यहाँ शामिल हो जाते हैं कि शायद हमारी समस्या जो है उसका हल निकल सके। तो यहाँ विजय सिंह पथिक जिनका उपनाम भूप सिंह है, और देखिए भंवरलाल सर्राफ, इनका है नाम प्रज्ञा चक्षु। याद रखना है, एक एग्जाम में पूछा गया है भंवरलाल सर्राफ जिनका उपनाम क्या है? प्रज्ञा चक्षु, ये भी शामिल होते हैं और साथ में नैनूराम शर्मा भी शामिल होते हैं। तो ये सभी राजस्थान सेवा संघ के ही सदस्य थे। इनका कार्य ही यह था कि यहाँ जो भी अत्याचार हो रहे हैं उनके लिए आवाज उठाना, राजनीतिक चेतना जो है वो जागृत करना किसानों में। भंवरलाल सर्राफ जो है जब आवाज उठाते हैं ये लोग तो यहाँ इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो वहाँ की जनता द्वारा इन्हें छुड़ाया जाता है। तो यहाँ थोड़ा सा माहौल जो है वो शांत हो जाता है, लेकिन समस्या तो वही बनी हुई है। तो अब क्या करते हैं कि 2 अप्रैल 1923 को डाबी गांव में किसानों की एक सभा होती है। सभा में एकत्रित भीड़ पर गोलियां चलाई जाती हैं, तो जिसे हम किस नाम से जानते हैं? डाबी हत्याकांड। और यहाँ पर महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर सभा पर गोलियां किसने चलाई? इकराम हुसैन ने चलाई। नानक भील और देवलाल गुर्जर यहाँ पर शहीद होते हैं।
माणिक्यलाल वर्मा द्वारा यहाँ पर एक गीत लिखा गया। माणिक्यलाल वर्मा द्वारा यहाँ पर कौन सा गीत लिखा गया? अर्जी शीर्षक से गीत लिखा गया और जिसे गाया भंवरलाल सराफ ने समाधि स्थल पर। ठीक है, तो ये चीज याद रखना है कि बूंदी किसान आंदोलन में माणिक्यलाल वर्मा द्वारा जो गीत लिखा गया है वह अर्जी शीर्षक से है और जिसे गाने वाले हैं भंवरलाल सर्राफ। उसके बाद सत्रह वर्ष तक ये आंदोलन चलता है और 1943 में जाकर ये समाप्त होता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट आंदोलन है दुधवा खारा किसान आंदोलन। तो इसको फटाफट से कर लेंगे क्योंकि इतना ज्यादा फैक्ट इसमें नहीं है। बीकानेर रियासत के चूरू में, यानी वर्तमान जो चूरू है वहां पर दुधवा खारा गांव है, वहां पर जागीरदारों के अत्याचारों का विरोध जो है वह किसानों ने किया था। ठीक है, तो दुधवा खारा गांव कहाँ है? बीकानेर रियासत में है, जो कि वर्तमान चूरू में पड़ता है। यहाँ पर नेतृत्व किया किसान हनुमान सिंह ने, रघुबर दयाल ने, वैद मगाराम ने। तो बीकानेर प्रजामंडल के जो स्थापना की थी वैद मगाराम ने की थी। हम आगे चल के जब प्रजामंडल का चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां आपको ये नाम सुनने को मिलेगा। और यहाँ पर एक महिला भी थी जिसने नेतृत्व किया था, खेतूबाई, ये भी नाम आप याद रखिएगा। तो इतना याद रखना है, दुधवा खारा गांव कहाँ है? बीकानेर रियासत में आता है और यहाँ नेतृत्व करता किसान हनुमान सिंह, रघुवर दयाल, वैद मघाराम और खेतूबाई जो महिला थी इसने नेतृत्व किया था। नेक्स्ट देखिए जाट किसान आंदोलन। जाट किसान आंदोलन देखिए 22 जून 1880 को मातृकुंडिया रासमी तहसील है और चित्तौड़गढ़ में पड़ता है। तो ये जो जाट किसान आंदोलन है, देखिए जो हमने बिजोलिया किसान आंदोलन देखा था वहां धाकड़ जाति के किसान थे, तो वो भी क्या थे? जाट ही थे। यहाँ पर पर्टिकुलर जो जाट थे उन्होंने ही आंदोलन किया। महाराणा फतेह सिंह के द्वारा यहाँ कर लगाए जाने का विरोध किया गया। अभी देखिए 1880 में महाराणा फतेह सिंह जो है वो बिल्कुल नए-नए महाराणा बने थे, उनको इतनी नॉलेज भी नहीं थी। यहाँ पर इन्होंने किसानों पर कर लगा दिया और किसानों के द्वारा यहाँ विरोध किया गया। मार्तकुंडिया को राजस्थान का क्या कहते हैं? हरिद्वार कहते हैं। एक ये लाइन और याद रखना है। तो आज आपकी ये जो किसान आंदोलन है ये कंप्लीट होते हैं और नेक्स्ट हम करने वाले हैं जनजातीय आंदोलन और शेखावटी क्षेत्र में जो आंदोलन हुए उसके बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोगों को इसको रिवाइज करना है। Thank you.